के लोगों की तरफ से देश के संबंधान प्रेमियों की तरफ से पूरी पार्टी की तरफ से सरोच नियाले का धन्यवाद करना चाहते हैं कि उन्हों ने इस तानासाही के अंधकार युग में के मुख्यमंतरी अर्विंद केजरिवाल को अंतरिम बेल दे करके एक उजाले की रोसनी जलाई है आज पूरी दिल्ली ही नहीं पूरा देश खुस है इस बास से प्रफुलित है कि इन विप्रीद परिस्थितियों में भी भारत के अंदर हमारे सोतंतरता संग्राम से नानियों के कुर्बानी के दम पर जो संबिधान मिला लोकतंतर के जो अलग-अलग अस्तंब बने आज भी इस ताना साही के अंदकार युग में भी अपनी भूमिका को निभाए हैं इसके लिए तह दिल से बहुत-बहुत सुक्रिया ये सत्य की जीत हुई है क्योंकि जिस तरह से बिना किसी सबूत के बिना किसी एफाई यार के जिस तरह से अचानक उठा करके मुख्यमंत पूसरी जी को जेल में डाला गया आज सुप्रीम कोर्ट के अंतरिम बेल मिलने से एक बात साबित हुई है कि आज सत्य की जीत हुई है और लोगों में एक उम्मीद की किरण बधी है मैं पूरे दिल्ली के लोगों से देश के लोगों से एक ही बात कहाना चाहता हूं कि जो इस देश के अंदर हम सबने मिल करके लोगतांतरिक तरीके से समवैधानिक तरीके से ओट की ताकत से इस देश से तानासाही को खत्म करने का समवैधान को बचाने का लोगतांतर को आहराने से ये और मजबूत होगा पूरा देश मिल करके इस लड़ाई को लड़ेगा और इस देश के अंदर लोकतंत्र को और संविधान को बचा करके इस देश को और मजबूत करेगा तो मैं पुनह सभी लोगों को बधाई भी देना चाहता हूं और खास तोर से सुप्रिम क करना चाहता हूं मैं चाहूंगा कि आत्सी जी और आप